Accrued, outstanding, unpaid और Payable, ये चार वर्ड्स का इस्तेमाल अगर एक्सपेंसेस के साथ होगा तो इसका मतलब क्या होगा कि खर्चा हो गया है, एक्सपेंसेस are incurred, कि खर्चा हो गया है बट not paid, पे नहीं करे हैं। जिस तरह बिजली का बिल हमारा खर्चा हो गया, तो ये जनवरी का बिल अगर हम पे करते हैं तो फेब्रुवरी में पे करते हैं, यानी कि जनवरी के थर्टी वन को हमारा खर्चा हो गया पर हमने पे नहीं करा। तो यहाँ पर क्या ये वाला कौन सा एक्सपेंस हुआ? Accrued एक्सपेंस हुआ। अक्सर जो टीचर्स हैं, अक्सर टीचर्स को इस तरह पढ़वाते हैं कि Accrued आए तो प्लस होगा और ये आए तो माइनस होगा, ये रट्टा है, ठीक है। हम कॉन्सेप्ट समझेंगे और कॉन्सेप्ट समझ कर ही याद करेंगे। I hope आपको समझ में आ रहा है। अगर किसी भी एक्सपेंस के साथ Accrued, Outstanding, Unpaid या Payable लगेगा तो इसका मतलब है कि खर्चा हो गया है और पे नहीं हुआ है। हम accounting में पढ़ चुके हैं, हमने accounting बेसिस पढ़ा है, एक्रूअल बेसिस पढ़ा है, जिस पर accounting काम करती है, जिस पर accounting काम करती है। हमने एक्रूअल बेसिस पढ़ा है जिसमें कहा गया था कि अगर खर्चा हो गया है और पे नहीं करा है तो फिर भी हम रिकॉर्ड करेंगे उसको एज एन एक्सपेंस अपनी बुक्स में। याद रहे, accounting जिस बेस पर काम करती है वो बेस कहती है कि अगर खर्चा हो गया तो आप उसको रिकॉर्ड करो, भले ही पेमेंट आपने अभी नहीं करी हो। पेमेंट जब करनी होगी करोगे, लेकिन अभी आप इसको एक्सपेंस के तौर पे अपनी बुक्स में रिकॉर्ड करोगे। तो हमें भी यही चीज़ करनी है। अगर Accrued सैलरी लिखा हुआ आएगा तो इसका मतलब ये सैलरी हमारा जो ये खर्चा है, सैलरी का खर्चा हो चुका है, हमने पे नहीं करा। इसकी एग्जाम्पल सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। डेटा में अगर आपके पास दिया हुआ है सैलरी एक्सपेंस फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है, और साथ साथ एक और चीज़ हम ले लेते हैं rent expense, salary expense fifteen thousand, rent expense ten thousand. Adjustment में कहते हैं वो Accrued सैलरी जो है वो थ्री थाउजेंड है और Outstanding रेंट फाइव थाउजेंड है। चारों वर्ड का इस्तेमाल हो सकता है एक्सपेंस के साथ। एक्चुअल सैलरी में बात करते हैं। अब सैलरी एक्सपेंस पंद्रह हज़ार तो था, वो कह रहे हैं Accrued सैलरी थ्री थाउजेंड है, यानी कि थ्री थाउजेंड भी हमें पे करने हैं किसी को सैलरी, लेकिन हमने पे नहीं करा, पे नहीं करा, खर्चा हो गया, तो हम इसको प्लस करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे। तो हमारी सैलरी एक्सपेंस कितना हुआ? एटीन थाउजेंड। इस तरह हमारा रेंट एक्सपेंस फिफ्टीन थाउजेंड हुआ, टेन थाउजेंड नहीं, क्योंकि पाँच हज़ार क्या है Outstanding है, यानी कि पाँच हज़ार का हमारा रेंट हो गया, यानी खर्चा बन गया है, खर्चा हो गया है, पर हमने पे नहीं करा, तो हम इसको भी रिकॉर्ड करेंगे और अपने एक्सपेंस में इंक्लूड करेंगे। अब Accrued, Outstanding और Receivable, अगर ये तीनों वर्ड का इस्तेमाल किसी इनकम के साथ होता है, सब्सक्रिप्शन हमारे लिए इनकम होती है और किसी की इनकम के साथ होता है, तो इसका क्या मतलब होता है? Revenue is earned but not received.
इनकम कमा ली गई है लेकिन रिसीव्ड नहीं हुई है। डेटा हमारे पास आता है, डेटा में अगर हमारे पास दिया हुआ है सब्सक्रिप्शन फिफ्टी थाउजेंड, यानी कि जो सब्सक्रिप्शन इनकम है वो हमारे पास फिफ्टी थाउजेंड है और डोनेशन हमारे पास चालीस हज़ार है। एडजस्टमेंट में आता है कि Accrued सब्सक्रिप्शन ट्वेंटी थाउजेंड, यानी वो सब्सक्रिप्शन जो कि हमने अर्न कर ली है बट हमें मिली नहीं है, रिसीव नहीं हुई, तो हमने क्या करा, ऐड कर लिया, क्योंकि एक्रूअल बेसिस कहती है accounting की कि आपने इनकम अर्न कर ली तो उसको आप रिकॉर्ड करोगे बुक्स में एज एन इनकम। डोनेशन में भी सेम चीज़ हुई। इन वर्ड्स को याद रखना बहुत ज़रूरी है, ये बहुत काम आते हैं, ठीक है। इसके बगैर आप नहीं समझ पाओगे, ना फर्स्ट ईयर में accounting कर पाओगे सही से, ना ही सेकेंड ईयर में। I hope आपको ये चीज़ क्लियर हो गई है। अगर अभी भी आपके पास कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। अब Prepaid की बात करते हैं। Prepaid मतलब होता है पेड इन एडवांस, ये प्री का वर्ड यहाँ पर यूज़ हो रहा है पहले के लिए। Prepaid का वर्ड अगर एक्सपेंस के साथ यूज़ होगा तो इसका मतलब है हमने कोई खर्चा की पेमेंट पहले ही कर दी, खर्चा हुआ नहीं, पेमेंट पहले ही कर दी। डेटा में आ रहा है सैलरी एक्सपेंस चालीस हज़ार रुपये। एडजस्टमेंट में आके कहते हैं कि Prepaid सैलरीज टेन थाउजेंड है, यानी कि असल में असल में तीस हज़ार सैलरी एक्सपेंस है हमारा, ना कि चालीस हज़ार रुपये, क्योंकि दस हज़ार हमने जो सैलरीज है वो एडवांस में दी हैं, सही, किसी किसी भी रीज़न से हमने एडवांस में दी, लेकिन टेन थाउजेंड हम सैलरी में एक्सपेंस में इंक्लूड नहीं करेंगे। ये Prepaid सैलरी है, Prepaid सैलरी इंक्लूड नहीं होगी एक्सपेंस में। तो हमने क्या करा, माइनस कर दिया टेन थाउजेंड और थर्टी थाउजेंड हमारी एक्चुअल सैलरी है। Prepaid एसेट कहा जाता है, Prepaid को एसेट कहा जाता है, ये बात याद रखना ज़रूरी है। Unearned का कॉन्सेप्ट आता है prepaid received in advance. Unearned कहते हैं हम रिसीव्ड इन एडवांस, यानी कि हमें कोई इनकम एडवांस में रिसीव हो जाए तो वो हमारे लिए इनकम नहीं होती, हम उसको लाइबिलिटी ट्रीट करते हैं। कोई भी इनकम हमें एडवांस में रिसीव हो जाए हम उसको लाइबिलिटी ट्रीट करते हैं, इनकम नहीं मानते। डेटा आता है हमारे पास सब्सक्रिप्शन इनकम थर्टी थाउजेंड है। एडजस्टमेंट में आता है कि Unearned सब्सक्रिप्शन फाइव थाउजेंड, यानी कि Unearned से अच्छा वर्ड ही ऐसा है हमें समझ में आ रहा है कि Unearned यानी कि इनकम कमाई नहीं गई है, अभी मिली नहीं हमें, हमें कमाई नहीं, सही है। तो फाइव थाउजेंड हम माइनस कर रहे होंगे थर्टी थाउजेंड में, हमारी एक्चुअल जो इनकम आ जाएगी वो आ जाएगी twenty five thousand. So I hope आपको ये चीज़ क्लियर हो रही है। चार वर्ड से पहले हमने पढ़े Accrued, Outstanding, Unpaid और Payable एक्सपेंस के साथ, उसका मतलब समझा हमने। उसके बाद फिर उसके बाद इनकम में हमारे पास Outstanding, Accrued और Receivable तीन वर्ड्स आए तो हमने समझ लिया कि इसका मतलब है इनकम कमा ली गई है लेकिन हमने पैसे नहीं मिले हैं। दो वर्ड जो कि Prepaid के एक्सपेंस के साथ ही यूज़ होता है, उसका मतलब क्या होता है कि हमने खर्चा एडवांस में कर दिए तो हमारे लिए वो एक्सपेंस नहीं है बल्कि Prepaid एक एसेट होता है। उसके बाद हमारे पास दूसरी चीज़ है Unearned. Unearned इनकम के साथ लगकर आता है, इसका मतलब है हमें इनकम एडवांस में मिल गई है, सही। तो ये भी हमारे लिए इनकम हम नहीं है, हम इसको माइनस कर रहे होंगे अपनी इनकम में से, ये हमारे लिए लाइबिलिटी है।